इधर Chhattisgarh में Aam Adami Party के प्रदेश अध्यक्ष सहित कई पदाधिकारियों के इस्तीफे के बाद किसे पार्टी की कमान मिलेगी ये तय नहीं हो पाया है। बताया जा रहा है कि 24 जनवरी को दिल्ली में Chhattisgarh के शीर्ष पदाधिकारियों की बैठक पार्टी प्रमुख arvind kejriwal के साथ है, जिसमें नए अध्यक्ष समेत पदाधिकारी घोषित किए जा सकते हैं।
Chhattisgarh में विधानसभा चुनाव के समय से ही Aam Adami Party नेतृत्व के प्रति स्थानीय पदाधिकारियों में नाराजगी देखी जा रही थी। पार्टी को विधानसभा चुनाव में बड़ी हार का सामना भी करना पड़ा था। पार्टी के सभी उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई थी। आखिरकार प्रदेश अध्यक्ष komal hupendi समेत छह पदाधिकारियों ने इस्तीफा दे दिया। इधर आप पार्टी छोड़कर जाने वाले पदाधिकारियों पर पार्टी के मौजूदा पदाधिकारियों ने तंज कसा है। साथ ही जल्द पार्टी के नए पदाधिकारियों के ऐलान का विश्वास जताया है।
जो लोग पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, धीरज धर्म मित्र नारी आफत काल पर रखिए चारी, उनको लग रहा है कि अब खाली भगवान राम आ गए हैं तो राम राम करेंगे, हमको उनके बारे में कुछ नहीं करना। लेकिन Aam Adami Party और अच्छा काम करेगी, लोगों से जुड़ेगी और arvind kejriwal की जो नीति है लोकतंत्र की रक्षा और शिक्षा और स्वास्थ्य, उस पर हम लोग काम करते रहेंगे।
पार्टी छोड़कर गए हैं और आज भाजपा ज्वाइन किए हैं, मैं उनके बारे में आपको कुछ बोलना चाहता हूं। देखिए, पूरे प्रदेश में जो है केवल प्रदेश के सभी कार्यकर्ता जो है वो केवल और केवल कोमल भाई, komal hupendi जी के लिए अफसोस कर रहे थे और किसी के लिए उनको अफसोस नहीं है।
विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद यह तो तय था कि Aam Adami Party में टूट होगी, लेकिन प्रदेश के शीर्ष पदाधिकारियों के इस्तीफे केंद्रीय नेतृत्व को आगाह करने जैसा है। अब यह कहा जा रहा है, Chhattisgarh में आपको पैर जमाने के लिए अभी लंबा इंतजार करना होगा। रायपुर से INH 24X7 के लिए मनोज नायक की रिपोर्ट।